गूल मॉर्णिंग एवरिबड़ी ब्यस्य पार्ट थार्ड के सभी स्टूडेंट्स का इस वीडियो लेक्षर में स्वागत है त्रांस्पिरेशन के बाद में आज नेक्स टॉपिक बात करते हैं फोटो सिंतेशिस फोटो सिंतेशिस प्रकास नसलेशन फोटो सिंतेशिस एक स सबी ने देख रखी है अपने समझे वह हुगा फ्रकास नसलेशन का होता है कैसे होताका सिथिसे क्या उत्पाद बनते हैं अर्ली क्ला्सिस में पढ़ रखा होका कुछ बात ता या अप्यमDay लाइट की उस्तेति में प्रकिदिया, simple organic compound के निर्मान की परकिदिया को प्रकासट इसलेशन पोटोसिं्थेसिस कहते हैं याणि कि पादप जगत में, याणि कि Plant Kingdom में यह है एक सबसे बड़ी किरिया जो दी है यानि कि जो नेचुरल जो देन है वो सबसे बड़ी यह दी है कि वो अपना बोजन खुद बना सकते हैं मुनुश्य या मैमल्स या हुमन्स जो इतने एडवांस हैं परन्तु इन में ऐसा कोई सिस्टम नहीं दिया हुआ जिस्टे कि यह खुद अपना बोजन बना सकते हैं तो यह जो पर कारीया होगी बोजन इ sworn कि यह पाई जाते है तो क्लॉरोप्लास्ट कि स्टक्चर कू अपने देखते हैं कि यह सेल बाइलोजी के अंदर सेकंडियर और से पहले भी आपड़ चुके हो कि क्लोरोब्लास्ट एक ड्वी स्थरिये कोशिका विद्धियूप्त कोशिकांग है जिसमें आउटर और डो मेंब्रेन पाई जाती है और उसके अंदर प्रतिक क्लोरोब्लास्ट के अंदर है मेंब्रेन पाई जाती है और उसका जू मैट्रिक्स स्ट्रॉमा के लाएगा चाई यह जो प्र्टले काले आये गोरेना है और ग्रे Counter की जो ग्रूप होगा यानि कि उसमें जो प्रकास लेशन के जो मुख्या के दिया विधी है कि उतेजिए ग्रेना के अंदर होती है ग्रेना की अंदर कलोरोफिल मोलेकूल्स होंगे और क्लोरोफिल मोलेकूल्स ही जो इनर्जी है užको ट्रेप करते हैं और उसके अलावा गोहता स्यूटू के फिंज्ञ मन से कि इसका निर्माण 구ak packed अब क्लोरोफिल जो मुख्य पिग्मेंट है प्रकास नसलेशन में वह अधिकतर कौन सी लाइट अब्जोर करता है रेड और ब्लू कलर की जिसे अपने विप जोर करते हैं वाइलेट इंडिगो ब्लू रेड विप जोर पूरा जो स्पेक्ट्रम है चारसो से साथ सो नेड़ा मिटर का उसके अंदर जो ब्लू और रेड लाइट है वहां पर क्लोरोफिल क्या होगा करत रहेगा इस क्लोरोफिल ने जो मेंब्रेन है थैलेपड मेंब्रेन उसके अंदर ये जो फोटो सिस्टम होंगे फोटो सिस्टम फर्स्ट और सेकंड जिसकी बात अपने बात में करेंगे वो वहाँ पर विवस्तित होते हैं जिन पर लाइट एनर्जी फोटों के रूप में गिरती हैं और उस photon light energy group में गिरने के कारण वहां से electron उच कक्षा में जाते हैं और उस energy को उजा के photon के energy को capture करते हैं और यह energy store होकर अगे चलकर glucose के रूप में अपने को प्राप्त होती है और उसके अंदर स्टरोमा होगा जो उसका फिलिउड होगा यानि कि थैलेकवाइट के इलावा जो परसन हो ऊसका स्ट्रोमा करता है जहां पर डार्क एक्शन हो गई अब ट्रीमेंट की बात करें तो क्लोरोफिल बिक बिन बिन परकार के क्लोरोफिल पाए जाते Chlorophyll A, Chlorophyll B, Chlorophyll C, Chlorophyll D, Chlorophyll E, Bacteriobiridin, Bacteria Chlorophyll, जो बेक्टिरिया के अंदर पाए जाते हैं, इसके इलावा Carotinides, Genthophylls हैं, ये सभी बर्नक इनमें पाए जाते हैं, पर ते एक Chlorophyll की जो सरंचना होगी, Chlorophyll A जैसे हैं, Chlorophyll A में C, Pitchpin, H, Bacteriobiridin, O5, N4, Mg, ये इसका Chemical Formula है, जिसमें दो परकार की सरंचना हैं पाए जाते हैं, इसका Head और इसका Tail, दो परकार की सरंचना होगा, एक Porphyrin Head होगा और इसकी एक Tail होगी, Chlorophyll B में, थोड़ा सा फरक होगा, फॉर्मॉले के अंदर Chlorophyll B में C, Pitchpin, H, 70, O6, N4, Mg, तो यहां पर LD-8 ग्रूप, C, H, O, का के वल अंतर आएगा इसमें, बाकिस structure लगबर, रेम होती है, यह प्रारूपिक डियाग्राम बताए है कि किस परकार से, Light, Chlorophyll, Gel, तथा CO2 के से युगमन से, किस का निर्मान होगा, Sugar, Fatty Acid और Amino Acids का निर्मान होता है, यानि कि एक बोजन निर्मान की प्रारूपिक समझना बताए है, जिसमें सबसे पहले जो किलिया होगी, लाइट अनर्जी केप्चर होगी, जल की उपस्तिते में, फोटलाइसिस और वाटर होगा, और ऑक्सिजन का निकास होगा, इससे NDPH प्लस ATP का भी निर्मान होता है, ये पोटो फस्पोर एलेशन की किलिया होगी, जिसमें फोटो सिस्टम फस्ट और सेकंड कार्या करेंगे ये अपने बाज पड़ेंगे आगे, फोटो सिस्टम फस्टो और सेकंड, इसके बाद में, दूसरा जो साइकल होगा, जो स्ट्रोमा के अंदर होता है, ये तो मेलेशन नाम के अंदर हुआ, स्ट्रोमा के अंदर, क्या होगा CO2 fixation C3 cycle या Kelvin cycle होगा जिसमें CO2 का fixation होगा यानि कि लगातार ये cycle जारी रहेगा और प्रते एक चक्र में एक बार में एक carbon dioxide fix होती है तो C6H12O6 बनने के लिए 6 cycle Kelvin cycle के चलेंगे जिससे कि C6H12O6 का निर्मान होगा तो ये पुरी प्रारूपिक structure है कि किस परकार से एक glucose molecule का निर्मान होगा कोई चीज आपको बताईए कि light और dark reaction दो परकार की reaction होगी पहली reaction photo fast for relation जिसको light reaction बोलते हैं दूसरी C3 cycle dark reaction कह जाती है जिनकी अपने detail में बात करेंगे इसी परकार से chlorophyll जो molecules होंगे उसके साथ में केरोटिनाइड जेंटोफिल्स आदी structures आदी molecules भी पाए जाते हैं यह accessory pigments हैं जो इन chlorophyll को protect करते हैं और कम wavelength की light को absorb करके इनको परदान करते हैं इस परकार से यह संपूर्ण परकिरिया जारी रहती हैं तो आज अपने इस लेक्टर की अंतरगत शिर्फ अपनी यह बात की है कि किस परकार से chlorophyll molecules chloroplast होगा chlorophyll molecules chlorophyll molecules में थाइलेकोइड और स्ट्रोमा थाइलेकोइड के अंदर प्रोटो सिस्टम फर्स्ट और सेकेंड जिससे की light reaction होगी light reaction का product और CO2 स्ट्रोमा में C3 cycle के द्वारा किस का निर्मान करेगा glucose का निर्मान करेगा तो यह पूरी प्रकिरिया है जिसकी आउटलाइन आपको बताईए नेक्स्ट लेक्टर के अंदर कर अपने light reaction पोटो सिस्टम फर्स्ट किस सेकंड की बात करेंगे थेंक्यो